Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों आज मैं blood doping के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों जैसा कि दोस्तों मैंने बताया है कि डोपिंग दो प्रकार का होता है, एक प्रदर्शन बढ़ाने वाले पदार्थ और दूसरा शारीरिक गतिविधियां यानी फिजिकल मेथड। तो प्रदर्शन बढ़ाने वाले जितने पदार्थ हैं उसके बारे में डोपिंग के फर्स्ट पार्ट में बता चुकी हूँ। उस वीडियो को आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। एंड आज इस वीडियो में शारीरिक गतिविधियां यानी फिजिकल मेथड के अंतर्गत दो विधियां आती हैं, blood doping and gene doping. तो इन दोनों विधियों के बारे में मैं डिटेल में इस वीडियो में बताऊंगी। दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहेगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं आज के topic blood doping and gene doping के बारे में डिटेल में। दोस्तों blood doping जो है दो प्रकार का होता है, ऑटोलोगस एंड होमोलोगस। ऑटोलोगस में स्वयं का रक्त अपने में चढ़ाया जाता है, होमोलोगस में दूसरे का रक्त अपने में चढ़ाया जाता है। तो कैसे होता है? ऑटोलोगस में स्वयं का रक्त जो है खेल प्रतियोगिता के कुछ हफ्ते पहले खिलाड़ी को रक्त चढ़ा दिया जाता है, और होमोलोगस में क्या होता है कि दूसरे का रक्त जब एक व्यक्ति के शरीर से ताजा रक्त लेकर सीधा दूसरे खिलाड़ी के शरीर में चढ़ा दिया जाता है, यानी कि होमोलोगस में दूसरे का रक्त खिलाड़ी को चढ़ाया जाता है। एंड जीन डोपिंग में यह जीन थेरेपी के सिद्धांत पर आधारित होता है। तो दोस्तों हम बात करते हैं blood doping की विधि क्या होती है। दोस्तों जैसा कि blood doping में एरोबिक प्रकार के खेलों में यह ज्यादा प्रयोग होता है। एरोबिक प्रकार के खेलों में यानी कि जिसमें ज्यादा समय की क्रिया, लंबी अवधि की दौड़े, क्रॉस कंट्री, स्कीइंग, साइकिलिंग आदि खेलों में ये ज्यादा इस्तेमाल होता है, जिसमें सहनशीलता की आवश्यकता होती है। इस विधि में क्या होता है दोस्तों कि चार से आठ सप्ताह पहले दो यूनिट रक्त, यानी दो यूनिट यानी एक यूनिट में ढाई सौ एम एल होता है, यानी पाँच सौ एम एल रक्त, यानी कि दो यूनिट रक्त को चार से आठ सप्ताह पहले, चार से आठ सप्ताह यानी कि एक से दो महीने पहले रक्त को हमारे अपने शरीर से निकाल लिया जाता है, दो यूनिट। उसके बाद जो रक्त निकाला जाता है तो उसमें से आरबीसी को प्लाज्मा से अलग कर लिया जाता है। आरबीसी को क्या किया जाता है? रक्त में प्लाज्मा, आरबीसी, प्लेटलेट्स ये सब होते हैं, बट उस रक्त में से आरबीसी को प्लाज्मा से अलग कर दिया जाता है और फिर आरबीसी को डीप फ्रीजर में रख दिया जाता है।
ठीक है, आरबीसी को प्लाज्मा से अलग करके डीप फ्रीजन होता है जो रक्त को एकदम ताजा बनाए रखता है, उसमें रख दिया जाता है। और इसी बीच अपने रक्त को निकाल करके आप प्लाज्मा से रक्त आरबीसी को अलग कर दिए और आरबीसी को रख दिए डीप फ्रीजन में। और इसी बीच आपके शरीर में तो आप अपने शरीर से ब्लड निकाले हुए हैं तो आपके शरीर में ब्लड की कमी हो जाएगी कि नहीं? तो इस बीच खिलाड़ी अपनी ट्रेनिंग को बरकरार रखता है और लगभग 24 से 30 घंटों में निकले हुए ब्लड की पुनः प्राप्ति हो जाती है। और इस बीच दोस्तों जब एक दो महीने तक वो रखा रहता है डीप फ्रीजन में, इस बीच खिलाड़ी अपने आहार में आयरन एंड विटामिन की ज़्यादा मात्रा लेता है, जिससे रक्त में जो उसके शरीर में कम हुआ रसायन है वह भी लगभग दो महीनों में पूरा बन जाते हैं, पुनः बन जाते हैं। तो इसको दोहरा लाभ हुआ, एक तो अपने शरीर से निकाल करके अलग से रक्त रखा हुआ है एंड पुनः अपने शरीर में जितना चीज चाहिए होता है वो अपने को प्राप्त कर लेता है ट्रेनिंग द्वारा आयरन एंड विटामिन लेकर के। अब क्या करता है कि जब कंपटीशन का दौर आता है तो कंपटीशन के दो या चार दिन पहले जो अपना रक्त निकाल करके डीप फ्रीजर में रखा हुआ है आरबीसी को, उसको कंपटीशन के दो या चार दिन पहले उस रक्त को पुनः अपने में यानी अपने शरीर में इंजेक्ट कर लेता है, जिसके कारण शरीर में क्या होती है, आरबीसी की मात्रा बढ़ जाती है। जब आरबीसी की मात्रा बढ़ जाती है तो इसका मुख्य उद्देश्य हो जाता है कि खिलाड़ी की एरोबिक क्षमता बढ़ाना, जिसने, जिसमें क्रियात्मक पेशियों में O2 का परिवहन बढ़ जाता है, अर्थात रक्त में हीमोग्लोबिन की मात्रा को यह बढ़ा देता है, जो O2 को अधिक मात्रा में क्रियाशील पेशियों तक पहुंचाता है। दोस्तों जैसा कि ये सोचने वाली बात है कि इसको लेने से हमारे शरीर में आरबीसी की मात्रा बढ़ जाता है। जब आरबीसी की मात्रा बढ़ गया तो आरबीसी में क्या होता है, हीमोग्लोबिन होता है। जब आरबीसी की मात्रा बढ़ गया तो हीमोग्लोबिन की भी मात्रा बढ़ जाएगा। जब हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ जाता है तो हीमोग्लोबिन का क्या कार्य होता है, हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का परिवहन करता है, यानी कि समस्त शरीर में ऑक्सीजन को पहुंचाने का कार्य कौन करता है, हीमोग्लोबिन करता है। तो जब हमारे शरीर में ज्यादा ऑक्सीजन की पूर्ति हो रही है तो हमको ज्यादा समय तक हम क्रिया कर पाएंगे, यानी हम कैसे थक जाते हैं, ऑक्सीजन की हमारे पेशियों में कमी होने लगती है तभी तो लैक्टिक एसिड की मात्रा बढ़ जाती है, हमारे हमको थकावट होता है। जब ये एक्स्ट्रा आरबीसी ले लिया और आरबीसी में हीमोग्लोबिन ज़्यादा पाया गया, हीमोग्लोबिन ज़्यादा ऑक्सीजन की हमको पूर्ति कर रहा है तो हमको कम थकावट होगी, हम ज़्यादा देर तक काम कर सकेंगे। इसलिए यह लंबी अवधि की क्रियाओं में ज़्यादा उपयोग, मतलब लंबी अवधि की क्रियाओं को करने वाले खिलाड़ी ज़्यादा इसका प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार ये यह मतलब पूछ सकता है कि blood doping का प्रयोग किस प्रकार की क्रियाओं के लिए किया जाता है, किस क्या करने के लिए किया जाता है, सहनशीलता वाले खेलों में, या आप पूछेगा लंबी दूरी वाले लंबी दूरी दौड़ों के लिए या लंबे समय तक की क्रियाओं के लिए। तो दोस्तों जब आप समझे रहेंगे तो किसी भी क्वेश्चन का आंसर आसानी से दे लेंगे, आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एंड अब बात करते हैं दोस्तों प्लाज्मा एक्सपेंडर्स की। ये भी रक्त डोपिंग के अंतर्गत आता है। प्लाज्मा एक्सपेंडर्स यानी पीईएक्स। यह क्या होता है दोस्तों? यह रक्त में प्लाज्मा की मात्रा बढ़ाने के लिए लिया जाता है। यह औषधि विज्ञान में इसका प्रयोग शरीर में पानी की मात्रा भरपाई करने के लिए भी किया जाता है। यानी इसका उपयोग किसके लिए किया जाता है? प्लाज्मा एक्सपेंडर्स का, पीईएक्स का, रक्त में प्लाज्मा को, प्लाज्मा की मात्रा को बढ़ाने के लिए। और औषधि विज्ञान में इसका प्रयोग शरीर में पानी की मात्रा की भरपाई करने के लिए भी प्लाज्मा एक्सपेंडर्स का प्रयोग करते हैं। जैसे दोस्तों बिजली का करंट लग जाने के पश्चात या ऑपरेशन के दौरान ज्यादा खून बह जाने पर इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों एक महत्वपूर्ण यानी ध्यान देने वाली या परीक्षा की उपयोगी बात यह है कि खिला, खिलाड़ी इसका प्रयोग ईपीओ के प्रभाव को छुपाने के लिए करते हैं। ईपीओ यानी इरिथ्रोपोइटिन को छुपाने के लिए पीईएक्स यानी प्लाज्मा एक्सपेंडर्स का प्रयोग करते हैं, जिससे इसको लेने से जो इरिथ्रोपोइटिन लिए रहते हैं खिलाड़ी उसका प्रभाव नहीं दिखता है यूरिन टेस्ट में। एंड दोस्तों प्लाज्मा एक्सपेंडर्स के अंतर्गत कौन कौन से पदार्थ आते हैं, जैसे कि हिमासेल, एल्ब्यूमेक्स, जिलोफ्यूजिन आदि आते हैं। एक होता है दोस्तों आर्टिफिशियल ऑक्सीजन कैरियर्स यानी कृत्रिम ऑक्सीजन के वाहक। इसमें वे रसायन आते हैं जो रक्त में अधिक मात्रा में O2 पहुंचाने की क्षमता को बढ़ा देते हैं। कौन से पदार्थ आते हैं, कौन से रसायन जो रक्त में अधिक मात्रा में O2 को पहुंचाने की क्षमता को बढ़ा देते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों दूसरा प्रकार, मैंने क्या बताया था फिजिकल मेथड में दो प्रकार है, blood doping and gene doping. Blood doping के बारे में मैं तो बता दी, अब बात करती है जीन डोपिंग के बारे में। दोस्तों वर्तमान खेल युग में जीन डोपिंग का अत्यधिक प्रयोग होता है, लेकिन क्या है दोस्तों कि वाडा के लिए यह एक बहुत बड़ी परेशानी है, क्योंकि इस विधि में खिलाड़ी प्रतियोगिता से कई दिनों या महीनों या वर्षों पहले इसका प्रयोग करता है, जिससे उसकी पेशियों की ताकत, सहनशीलता व अन्य शारीरिक स्वास्थ्य के कारक विकसित हो जाते हैं। और जब जांच होता है पता ही नहीं चलता है किसी चीज का उपयोग किया है, तो वाडा के लिए इसकी जांच बहुत मुश्किल साबित हो गई है, क्योंकि मूत्र के नमूने में इसके अंश कई महीनों के पश्चात नगण्य यानी बिल्कुल नहीं रह जाते हैं। इसलिए वाडा के लिए एक परेशानी, मुश्किल भरा चीज है। जीन डोपिंग की दोस्तों दो विधियां होती हैं, एक रचनात्मक रूप से और दूसरा सामान्य या वंशानुक्रमित वंशानुक्रत सेल के रूप का प्रयोग करके किया जाता है। तो रचनात्मक रूप से क्या किया जाता है, इसमें केंद्रक अम्ल यानी डीएनए आरएनए से मिलते जुलते पदार्थों का शरीर में स्थानांतरण किया जाता है, जिससे शरीर में पेशीय ताकत और सहनशीलता विकसित हो जाती है। और सम, दूसरा सामान्य वंशानुगत सेल्स का प्रयोग किया जाता है।
तो इस प्रकार के टेक्निक आज के वर्तमान युग में बहुत सारे हो गए हैं दोस्तों कि खिलाड़ी गलत तरीके से अपनी क्षमता को बढ़ा करके खेल में प्रदर्शन करते हैं और जो जिसका जांच यूरिन टेस्ट के द्वारा किया जाता है। तो दोस्तों ये था ब्लड डोपिंग के बारे में जो आपको अच्छे से समझ में आया होगा दोस्तों। एक से दो बार आप देख लेंगे तो शायद कभी नहीं भूलेंगे। अब नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों ये डोपिंग का दूसरा पार्ट है। नेक्स्ट वीडियो में यानी तीसरे पार्ट में मैं डोपिंग के छल साधन यानी डोपिंग के छुपाने के लिए क्या क्या किया जाता है उसके बारे में बताऊंगी दोस्तों। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए दोस्तों। एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे आगे मैं और अच्छे से अच्छी वीडियो आपके लिए प्रोवाइड कर सकूं। तो दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय।